कि जय है जय भारत बंदे बात्रव मैं रभिंद्र फोजी कि आज एक इंपोर्टेट बात मैं आप लोगों से करना चाहता हूं जैसा कि आपको पता है मैं पूरा अगत करा चुका हूं आपको कि हम साइक बर्था के खिलाब एक याचिका दायर कर रहे हैं कोट में उस याचिक समस्याओं के बारे मिश्चा करा हूं ताकि हो सकता है किसी के माद्यम से उस्वष्याओं का हल निकल सके 열 कि मैं कि तीन चार पॉइंट इस विश्शन मैं आप लोगों से बताना चाहता हूं और चाहता हं कि उछ पॉइंट ओपर आप हमारी मदद करें ताकि हम इस लड़ाई को मजबूती से लड़ सकें मैं पंद्रा से बेश दिन हो गए लगातार इस केस के उपर इस्टड़ी कर रहा हूं वकीलों से बात की है मैंने इसी केस के सिलसले में जो रिटाइड जैज हैं हमारे पूर उन्यादीस उन्हों से भी बात की है तो सभी लोगों ने कुछ से एक पॉइंट हमें दिये हैं और उन्होंने कहा कि अगर आप कोई सिस्टम के खिलाब लड़ना है और मजबूती से लड़ना है तो ये पॉइंट आप इखटा करो और इन पॉइंटों के साथ आप न्य दोना का समय चल रहा है इसलिए मजबूती से लड़ाई लड़ने के लिए मैं कुछ पॉइंट आप लोगों के सामने रखना हूं ध्यान से सुने कोशिस करें आप सुनने के बाद ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें जिन लोगों के पास मोबायल नहीं है हमारे च पहले एक चीज और बता देता हूं कि यह साइक परता है क्या क्योंकि हमारा वोट में जो फ़स्ट मसला इसको जब हम पोट के सामने रखेंगे तो सबसे पहले सवाल आएगा कि साइक परता क्या है क्या यह लिखित में इनको लागू है क्योंकि कोट कही सुनी वातों को ध् जाती है तब यह कारिगरत करते हैं तो सबसे पहला पॉइंट जो आएगा वो यही आएगा कि क्या यह सिस्टम लिखित में है क्योंकि जिन नए दीशों से हमारी बात हुगी है वो कह रहें कि आखी कि आपने यह चीज को बता दिया अब को बोलेगा कि ठीक हम जिस चीज को हम बंद करें कि साइक पर्था को बंद करें तो यह साइक पर्था है क्या क्या यह वास्तों में लिखित में है तो इसी सिल्षले में मैं सबसे पहला पॉइंट तो आपको यह देना चाहता हूं कि क्योंकि मैंने भी सर्विस में सुना भी है देखा भी है और मेरी काफी जवान भाई हैं जिन्होंने सेना में सर्विस की है जो डूटी कर रहे हैं जो फोजी है उन सब को पता है लेकिन यहां सिविल जनता को भी बताना जरूरी है क्योंकि यह मामला देश से जुड़ावा मामला है पहले अंग्रेज अपसर होते थे और जवान भारतिया होते थे तो वो हमारे देश के जवानों को गुलाम समझ कर अपना मनमर जी का काम जैसे जाडू, पोचा, भरतन, पूठ पॉलिस, सर्वेंट, एज़े सर्वेंट की तरहे ट्रीट करते थे सोल्जर को उसके बाद जब अंग्रेज चलेगे, आज सोल्जर हमारे जवान भी हिंदुस्तानी है, अपसर भी हिंदुस्तानी है, वो यह बारीवी पास अपसर जाते हैं और जवान भी दस वी और बारीवी पास दोनुए आते हैं, वो में टर अलग है फिर आज भी क्यूं यह अपसर हमारे जवानों से इस तरह का काम करा रहे हैं, देश की जंता को मैं बता देना चाहता हूं कि हमारे जवानों से आज भी अपसर इसी तरह का परसनल अबरक करवा रहे हैं, जिसमें ज़ाडू, पोचा, कुत्ते गुमाना, भूट पोलिस करना रसोई में काम, टोइलेट तक के साफसपाई, इस तरह के सारे के सारे काम आज भी करवा रहे हैं, क्यूंकि आज भी सैना में वोई अंग्रेजों के काले का रूम चल रहे हैं, बहुत से लोगों के पॉइंट आये थे कि बाई जो यह वेटर वाड़ा अपने देखा होगा, इनकी मनमर जी, कभी बड़े की पार्टी, तो कभी बीबी का बड़े, तो कभी श्यातुर जी का बड़े, कभी फलाड़ा, मदब दुनिया वर की पार्टी इनकी चलती रहती हैं, हमें आपकी पार्टी उसको वेजर्जी नहीं है, लेकिन आप अपने श्युवल बेडर में इस्तिमाल करते हैं तो ऐसे जितने भी गरीलू वरक हैं उनके खिलाब हम यह याचिका लगा रहे हैं और इस याचिका में मैं पहले बता चुका कि आर्मी और आर्मी के साथ पैरा मिल्ट्री फोर्स दोनों के जहां भी जिस सोल्जर ने बैल्ट पैरी है और जिसके पीछे फोजी सब्द यूज होता है उन सब के लिए यह जवानों के लिए यह अच्छी का लगाए जा रही है अब जैसा मैं बता रहा था कि इसमें समस्या है समस्या सबसे पड़ी समस्य ये है कि हमें वो लेटर या वो पैराग्राफ जिसमें लिखा हुँआ है अंग्राजों के जवाने से लिखा हुआ है अपसर्कों यह चीज उत्राई है इनके लिए वर्दी त्यार करने के लिए है लिखित यो चाहिए यह आप। किसी भी तरह वो हमारे पास जरूर बेज़े पहले तो मेरे नमबर नोट कर लें यह स्क्रीन पर जो आप नमबर देख रहे है एड़ टू नाइन जीरो थिरी फाइब और फाइब वन थ्री बियासी नब्बै पैतीस पैतालीस तेरह यह मेरा नमबर है इस नमबर पर आप इससे साइक पर्था से जुड़ी हुई पहली जाड़कारी तो यह आगे और भी आपको बताते था हूँ क्या-क्या में चाहिए तो यह आप इस नमबर पर बेज़ दें ताकि हमें एक केस जीतने में और लड़ने में आसानी होगी कि यह नमबर मेरा मैंने पहले भी कई बर काया है यहां एक पॉइंट और आएगा सबसे मस्बूत लड़ाई लड़ने के लिए सबसे पहले ज़रुत पड़ती है अगर कोट का सारा लेने हो लेना है तो पैसों की यह नमबर फिर आज मैं बहुत से लोगों की पॉइंट भी बता हुआ बहुत से लोग कहते हैं कि बहुत कहते हैं कि यूटूब से कितना कमाई या वो सारी डीटेल भी आज मैं आपको बता हुआ है यह जो मेरा नंबर है यह मेरा फोन पे गूगल पे पेटियम सभी से जुड़ा हुआ है जिन्नों लोगों ने भेज़ा है मेरे पास अगवग एक लाख बीस जार रुपए क्लेक्ट हुआ है इसी नंबर के द्वारा और यह साथ में इदर जो एक अकाउंट नंबर है इसकी साखा भी मैंने बीच में मतलब कई लोग कोंशते साखा क्या है तो वैसे मैं बता देता हूं नाम रविंदर शिंग है इसकी ब्रां है जिन्होंने बेजा में फिर कहता हूंगा धन्यवाद बाकी बचे हुए लोग भी बेजो क्योंकि यह हम जो केस कर रहे हैं यह पहले हाई कोट में दर जोगा हाई कोट में ही कम से कम हमें एक से देट लाग रुपए चाहिए एक बीस मेरे बस कलेक्ट हो चुका है अगर ख आगर फोची वखीयलों से बात करते हैं तो वो कहते हैं कि तुमारे साथ अगर इतनी फोजी जुड़े वे हैं वोगर जैसे बहुत लोग उने को इसने सो पचास अजार पाम सो इस तरह हैं बोलते हो कि सारे मेरे साथ हैं तो आज कम से कम आपके आपके पास 10isen अपर पैसा होना से ही था और आप एक अच्छा वकील हायर कर सकते थे कहते हैं लेकिन विडमना है वो मैं पहले बता चुका हूं कि साथ है जैकरा लगाने वाले बहुत हैं यह भी कहते हैं मैंने बेश दिया लेकिन जो किराउंड की स्थिती है वह यह है बहुत से लोग कहते हैं एक बीच बीच में अफसरों के भी कुछ हमारे एक डियस्टी का इतकल पर शुप होना रहा था पीक फोन लगा दिया बहुत पैसे कमा रहे हो मेरे को पता है तुम कुछ कि रावन में कुछ नहीं कर सकते हो मेरे यहां दस सायक है आप बंदू के दम पर गाड़ी बठा कर आपके पास लाकर खड़ा कर दो अगर आप कुछ करो तो मैंने कहा इतना दम दिखाने की जरुत नहीं है आप मुझे सिर्प उनके नाम या उनकी एक वीडियो कि बना कर मे कि रहते हैं अंग्रेश इस देश से जाने वाले नहीं थे कहीं ना कहीं हमारे देसे कुछ लोगों करांते कारी कदम उठाया तो गए नहीं तो इंगलेंड से इंडिया तक उनका रास्ता बोलते देश्याज नी डूपता था और किसी को विश्वास नहीं था को चले जाएं अब जो परशेंट अटेगा इस समय सरकार एक इसी से जुड़ा होएक मुद्दा आएगा अभी जो मेरी बात हुए मैं बताता हूं सरकार का मुदी जी ने इसमें क्या पॉइंट दिया हूँ बता हूँ लेकिन हमारे पॉइंट से पहले मैं उनके उपर आ जाता हूँ मैंन अपने परदान मंत्री जी राष्ट बदी जी ग्रह मंत्री रक्षा मंत्री और अमारे सैना अध्यक्स इन सब को लेटर दिया था कि वह यह साइक पर्था बंद करो उस समय कहीं कहीं एक बड़ी चर्चा का विश्य बने था टीवी न्यूज वगेरा में भी आया था और ग्राउंड में आज भी वही चीज़ें हो रही है तो यह डिसकस भी हमारा हुआ जो हमारे वकील साव है जो जजम होदे उन्होंने कहा कि आप कह रहे हो और एक तरफ सेना कहा देगी कि हमने तो सिष्टम पहले बंद कर दिया इसलिए 2017 के बाद का इस्तिति का कोई बंदा है कोई नहीं आ सकता मुझे पता है मजबूरिया है रिटायर जो भी ताजा हुए है या तो वह सामने आए 2017-2018-2020 के बाद तक कि हाँ वास्ता हमने देखा है तो वह बंदे हमसे संपरक करें कि मैं चलकर आपके साथ यह चीज़ों के गवाई दे सकता हूं या आप कोशिस करें चैरे पर आजकर वैसे करोना चल रहा है चैरे बांदे यहां से यहां तक अपना नकाब और उसके अंदर बताएं कि मैं बारते सेने का जवान हूं आप अपना नाम नहीं लेने की जूरत है ना पूर लोकेशन जायर करने की जूरत है आप सिरफ नगाब पहरें बोलें मैं नंते सेने का जवान हूं या मैं जहां सेने का जवान हूं एशासृ बिपřिफिए मैं उसका ग्रत जवान हुं और मेरी इनट सेंब कर ले सकते जहें के परवाले ने दिया वाई आज हमारा प्लस पॉइंट भी है कि आप नकाल में वीडियो बेज सकते हो यह माइनस पॉइंट भी है कि आप लोगों से मिलकर या कोट को खुल कर यह चीज़े बताने में क्योंकि कोई भी करोना की वज़े से इकटे नहीं हो सकते हैं जो इसके अपनी नेम प्लेट हडाओ फॉन लोकेशन ओफ करो चुट्टी बेग ड्रेस ले जाकर चुट्टी पर बढ़ाओ कहीं भी छोटे चोटे इतना वीडियो दो कि यहां 2017 के बाद भी इस साइक परता जारी है और नाम दे सकते हो तो वैलन कुट उसके अलाव भी हमारी जो पर तो उसकी कोफी मेरे नमबर पर जरूर बेज़ें कोशिस करें क्योंकि सीधा सीधा वकीलों ने और उन्हें यह कहा है कि अगर आप मजबूती से नहीं गए यह मोका आपके पास है आप अगर आज लगा देते हो यह रिट खारीज हो गई तो पहले बात तो इस काम के लिए बहुत दिनों में कोई त्यार होता है मन मनाता है और आप यहां तक पूचे हो आपके पास लोग भी बहुत जुड़े हैं तो मजबूती से लड़ना ऐसे नहीं कि यह खारीज हो जाए और फिर इस पर्था को लंबा खेंचे लोग यह जरूरी नहीं कि मैं यह नहीं कहता कि मैं रह गया तो होगा ही नहीं भुड़ा होगा मैं चला गया तो मैं चाहता हूं कि और हर इस्टेट मेरा बिंदर पोजी पैदा करई कोई रों तीसरा त्यार हो लड़नाई बंद नहीं होती है उसके लिए हम कारे कर रहे हैं हक मिलता है लड़ने से और मजबूती से लड़ कि बीड वेटर कांव या इनकी साथियों में सब्सक्राइब के लावा सारे के सारे परस्टनिल वरक बंद होंगे और यह मैं इस वीडियो के माद्धियम से से अच्छे अधिकारी हैं उन्से भी करना चाहता हूं तो या तो आप फूद एक मिटिंग कर गए इन चीजों को आज का वीडियो में मैं आप से सारी निवेधन कर सोगा करका मतलब जो मैंने बता है इस पर ध्यान दें किसी भी तरह का वीडियो के दुवारा प्रस्टेट की प्रस्टेट का लोग बुकबा किसी मैंसित दुवारा यह एक ओथ्राइज वो तो है पैरा में लिखा हुए है कि करनल अबव के लिए अंग्रिजों के जवाने में यह सिस्टम लागूत था और इनको ओथ्राइज है जेश्यों एंड करनल अबव लेकिन रखते यह आपको जैसे ट्वाइस ही बने लटन करनल उसके बाद दोस्यों पास तीन ऐसे ब्रिगेडर के पास चार ऐसे उपर जैसे जैसे जाते जाएंगे दस तक लोगे नो करके तरह एक जवान को ट्रेट कर रहे हैं जब यह एरफोर्स में सिस्टम नहीं है एरफोर्स भी चल रही है करने के लिए एक बंदा चाहिए तुम्हारे घर के लिए बीचे क्या लड़ाई लड़ा हुए मैं चाहता हूं कि वीडियो ज्यादा लंबा नहीं हो आज के इन फोक्स पर ध्यान रखें और 20 पीच में कोमेंट्स के जरीए हमें जो और भी पॉइंट होंगे वह बताता रह हुआ स्याम को इंगरोर लाइफ के दुआरा और डिसकस हो लगातार और इस बार के लड़ाई आर बार के और मज़ूति की हो जय हैं जय भारत बंदे बात्रव